देख तेरे इंसान की हालत क्या हो गई भगवान, कितना बदल गया इंसान, कितना बदल गया इंसान वेलकम बैक दोस्तों टू स्पोटलाइट विद दीपक चैनल और आज हम बात करेंगे तनिश्क की एड के बारे में, उसके उपर हो रही जमकर ट्रोलिंग के बारे में और अल्टिमेटली तनिश्क का उस एड को विड्रॉ करना इस सब के बारे में तो दोस्तों केस आप सबको पता ही है तनिश्क ने एक नई एड निकाली है मार्किट में अपकमिंग फैस्टिवल सीजन के परेके उस एड के उपर उन्होंने काफी पैसा खर्च किया है दिख रहा है उस एड में और साथ ही साथ उन्होंने एक अच्छी कॉंसेप्ट दी है हिंदू-Muslim एकता के उपर अपनी दरफ से एक सोशल मैसेज भी डाल दिया है पुड़क्ट भी प्रमोट होगा थोड़ा सा यूनीक एड हो जाएगा ये सब चीजे ध्यान में रखके अच्छी एड बनाई है दिक्कत ये हुई है कि जैसे ही वो एड बनके आई है जबर्द स्ट्रोलिंग का सामना करना पड़ा है उस एड को लोगों ने यहां तक कहा है कि ये एड लव जिहाद को प्रमोट करती है तो तनिश्क ने एक एड बनाई अपकमिंग फैस्टिव सीजन को ध्यान में रखकर है महंगी एड थी अच्छी एड थी और सबसे खास बात एक आखिर तनिश्क की हिम्मत कैसे हुई मसलिम परिवार की बहूँ एक हिंदू लड़की को दिखा दिया पाकिस्तान और चीन से भी बड़ा गुनाथ तनिश्क ने कर दिया अब यहां पर तनिश्क फीद था या गलत था इस पर आप क्या सोचते हैं नीचे कमेंड सेक्शन मे अपनी राये जरूर रखें तो खैर तनिश्क ने भी बात बढ़ती देख जादा समय ना गवाते हुए अपनी इस एड़ को विड्रो कर लिया मतलब टीवी से हटा दिया अब यहां पर लोगों की राय बटी हुई है कुछ लग कहते हैं कि ये ट्रोल सैना की जीत है और कुछ कहते हैं कि एड़ को हटाके तनिश्क ने ट्रोलर्स के मूँपर एक तमाचा मारा है क्योंकि जो एड़ दो महीने चल कर भी तनिश्क को उतना फाइदा शायद ना दे पाती जितना सिर्फ दो दिन में दे दिया है तो तनिश्क ने एड़ बंद करके एक तीर से दो शिकार किये हैं नमबर एक उनके नए प्रोड़क्ट रेंज को जबरदस्ट माइलेज मिल गई है नमबर दो एड़ भटा के तनिश्क नए मैसेज भी दिया है कि वो विरोत में उठने वाली आवाजों की इज़द करते हैं और अपनी सामाजिक जमेदारी स्विकार करते हुए अपनी इस एड़ को खटा रही है लेकिन इस तरह ट्रोल्स का किसी कमपनिया प्रोड़क्ट को टार्गेट करना और हैश्टेग बॉयकॉट तनिश्क जैसी चीजों का शुरू हो जाना ये भी एक मेच्चोर समाज की कलतना पर प्रश्चिन लगा देता है सुशान सिंग राजबूत को नियाए दिलाने का वाइदा करने वाले नियूस चैनल्स को ट्रोल क्यों नहीं किया जाता जो सुशान की आड में पड़िया टीर पी की मलाई खा रही है हाथरस केस को सर्कस बना देने वाले अधिकारियों को ट्रोल क्यों नहीं किया जाता और क्यों नहीं ट्रोल क्या जाता उन निताओं और अफसरों को जिनें सड़कों पर परदर्शन करते किसान नहीं दिखते वैसे टृलर्स को याद करा दू कि जिस दीपिका पादु कौने को नशीडी कहकर टृल किया गया था उस दीपिका पादु कौने की पदमावत फिलम की ट्रैलरी भी तनिश्क नहीं डिजाइन करी थी बगैर किसी बात पे किसी के भी पीछे पढ़ जाने वाजी ट्रॉलर्स शायद इस बात का भी मुद्धा बना दे दोस्तो आप इस विशे में क्या सोचते हैं अपनी राए कमेंट सेक्शन में जरूर रखें वीडियो पसंद आया है तो लाइक और शेर जरूर करें देने वात उस्तो